ये है दिल्ली दरपान डेली एन्सी आर का नमब वन वेब चैनल नवरात्रे आने में अभी चन्द दिन बाकी हैं लेकिन दिल्ली में अभी से इसकी तैयारियां जोर शोर से शुरू हो गई है चीहा नौथ दिल्ली के राजवाड़ा बाई 11 को उसमें आयोजितिस इंडिया नाइट का नजारा ही देख लीजे डांडिया की दुनों पर थे रखते लोग जिस तरह मस्ती कर रही हैं लॉइंस क्लब, संतुष्टी फिन पैक और किटी कैट्स के द्वारा आयोजितिस डांडिया नाइट में सैकड़ों लोगों ने हिस्सा लिया महल नुमा इस बैंक्विट की साथ सज्जा और इसके बीच यहां आए लोगों का ये हुजूम जिनकी खूपसूर्ती देखते ही बनती है दिल्ली दरपन टीवी से यहां आए आयोजकों और मेंबर्स ने अपने अनुभव कुछ इस तरह साजा किये आज इस डांडिया के आयोजन में करीप 500-600 लोग भाग ले रहे हैं और ये दिल्ली का सबसे बड़ी टीम सिंगर्स की आज मंच पर विद्यमान है इसके अलावा लोईंस कलब दिल्ली डिफेंस कलोनी किट्टी कैट की तरफ चे आज का ये आयोजन किया गया है एम एम रूप लेके जहां यहां पर डांडिया के लिए आयोए हैं हम लोग और हमारे ये आर्टिस्ट है इसके अज नवरात्रे में चलता है लेकिन आज नवरात्रे आने से पहले दो दिन हम यहां दो मचा रहे हैं यहां एक रजवारा पहले से उसके इंदर और बड़ी दोम धाम से दांडिया मस्ती कर चल रहे है अब है तर देख रहे हैं कितने सारे लोग डांडे अड्रेस में हैं और हरी श्मितल जी ओवर तो यू यह बिल्कुछ सही कहा रहे है यह प्रोग्राम पूरी दिल्ली में इससे बढ़िया प्रोग्राम कहीं नहीं होता और हम पिछले कई सालों से इस प्रोग्राम को एंजॉय कर रहे हैं आप जैसे देख रहे हैं हर आदमी पूरी मस्ती में है पूरे एंजॉयमेंट में है और बच्चे भी उतरे ही मज़ा कर रहे हैं जितने बड़े मज़े कर रहे हैं डांडिया नाइट में परफॉर्म करते ही ये कलाकार बाकाइदा गुजरात से बुलाए गए थे और उन्होंने अपने परफॉर्मिन्स से युवाओं के साथ बड़े बुजर्गों को भी डांडिया करने पर मजबूर कर दिया लोइन्स क्लब और किटी कैट्स जैसे नामी क्लब से जुड़े ये सेक्णों परिवार इसी तरह कि इवेंट्स आयुजद कर किसी भी अफसर को एक ग्रैंड सेलिबरेशन बना देते हैं और इस डांडिया नाइट का नजारा भी कुछ ऐसा ही दिखा मस्ती में नाच रहे हैं मस्ती में भूख रहे हैं बहुत बढ़िया प्रोग्राम आज के दिए धेंग्यो मौज मस्ती और नाच गाने के बीच डांडिया नाइट में इस बच्ची का जनम दिन भी यादगार बन गया क्योंकि इस बच्ची का जनम दिन सभी ने पूरे उल्लास के साथ मनाया समाट में इस तरह के कारिक्रम और यहां आए सेकड़ों की संख्चा में लोगों का आपसी मेल जोल एक खुशनुमा माहौल तयार करते हैं जो आज के व्यस्त और तना भरे जीवन से बाहर निकल कर जिंदगी को सही माइने में जीने के लिए बेहत जरूरी हैं दिल्ली दर्पन टीवी के लिए सोनु के साथ रिशीख शर्मा की रिपोर्ट झाल